स्वागत है आपका Kk Science Study Point में। और आज का हमारा टॉपिक है classification of elements, तत्वों का वर्गीकरण। संपूर्ण केमिस्ट्री तत्वों पर ही डिपेंड है। डोबेराइनर का त्रिक नियम, तो ये नियम इन्होंने अठारह सौ उनतीस में दिया था। इन्होंने बताया था कि जब समान गुण वाले तीन तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते क्रम में रखा जाता है तो जो बीच वाला तत्व होता है उसका परमाणु भार पहले और तीसरे तत्व के परमाणु भार का समांतर माध्य होता है। देखो तो लिखेंगे यह नियम डोबेराइनर ने अठारह सौ उनतीस में दिया था। इनके अनुसार समान गुण वाले तीन तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते क्रम में रखा जाता है तो बीच वाले तत्व का परमाणु भार पहले व तीसरे तत्व के परमाणु भार का समांतर माध्य होता है। इसका एग्जाम्पल है एल आई यानी लिथियम, एन ए और के। लिथियम का भार होता है सात, सोडियम का होता है तेईस, पोटेशियम का होता है उनतालीस। तो निकालेंगे इसका समांतर माध्य।
पहला, इसे मान लो पहला, इसे दूसरा, इसे तीसरा, तो हमें निकालना पहले और तीसरे का, तो हो जाएगा सात प्लस उनतालीस बटे दो बराबर छियालीस बटे दो बराबर तेईस। ये जो तेईस आया है बीच वाले तत्व का परमाणु भार है और यही इस रूल में बताया गया है। और इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे ही हम त्रिक नियम कहते हैं। और यह नियम कुछ ही तत्वों के लिए लागू हुआ और इसे फेल कर दिया गया, फेल कर। फिर आते हैं न्यूलैंड। न्यूलैण्ड का अष्टक नियम। पहले हैं डोबेराइनर, इन्होंने अठारह सौ उनतीस में दिया था। उनके बाद आते हैं न्यूलैंड। न्यूलैंड ने यह नियम अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में दिया था। इनके अनुसार यदि तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते क्रम में रखा जाए तो प्रत्येक आठवां तत्व प्रथम तत्व के समान गुण प्रदर्शित करेगा। जिस प्रकार संगीत की ध्वनि का आठवां स्वर प्रथम स्वर के समान होता है। और यही क्या है, न्यूलैण्ड का अष्टक नियम है। यदि तत्वों को परमाणु भार के बढ़ते क्रम में रखा जाए तो प्रत्येक आठवां तत्व प्रथम तत्व के समान गुण प्रदर्शित करेगा। जिस प्रकार संगीत की ध्वनि का आठवां स्वर प्रथम स्वर के समान होता है, और यही क्या है, न्यूलैंड का अष्टक नियम है। जिस प्रकार संगीत में सात ध्वनि होती है, सारे गामा पादानी, संपूर्ण जो संगीत होते हैं वो इन सातों ध्वनि पर ही डिपेंड होते हैं। विश्व में चाहे कोई सा भी गाना हो, इंग्लिश में हो या हिंदी में हो, सारे गाने इन संगीत की ध्वनि पर ही डिपेंड होते हैं। ये ध्वनियां हैं सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी। ये सात ध्वनियां हैं। ये जितने भी गाने हैं वो इन सात स्वर पर ही बने हैं और ये न्यूलैंड का अष्टक नियम भी इन सातों ध्वनियों पर ही बना है। इसमें पहला है L I B E B C N O F, N A K और B E M G C A और A L S I S P और सी एल। इसमें पहला तत्व है L I B E B C N O F, फिर आता है एन ए, यानी जो गुण एल एल आई का होगा वही गुण एन ए का होगा, और जो गुण एन ए का होगा वही गुण किसका होगा, पोटेशियम का होगा। यानी सा वाले में जितने भी तत्व होंगे समान गुण के होंगे और रे वाले में जितने भी एलिमेंट होंगे ये समान गुण के होंगे। न्यूलैंड का जो नियम था वो केवल कैल्शियम तक ही लागू हो सका, उसके बाद इस नियम को भी फेल कर दिया गया। इसमें पहला तत्व आठवें तत्व के समान गुण प्रदर्शित करता है। देख लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, आठवां, आठवां फिर क्या आएगा, सोडियम। ऐसे ही जो भी आठवां तत्व आएगा वो समान गुण प्रदर्शित करेगा पहले वाले के समान। यही क्या है, न्यूलैंड का अष्टक नियम है। तत्व व उनकी खोज।
ये कुछ तत्व हैं जो प्रागैतिहासिक काल में इनकी खोज हुई थी। ऐसा काल ऐसा काल जिसका कोई लिखित साक्ष्य न हो, प्रागैतिहासिक काल कहलाता है। यानी इस काल का कोई लिखित साक्ष्य नहीं है। तो इसमें पहला जो तत्व था वो था कॉपर। सबसे पहले इस पृथ्वी पर कॉपर की खोज हुई थी, जो हुई थी 9000 ईसा पूर्व में। ईसा पूर्व का मतलब होता है ईसा मसीह के जन्म से पहले। फिर है पीबी, पीबी होता लेड, इसकी खोज हुई थी 7000 ईसा पूर्व। फिर आता है एयू, एयू को कहते हैं सोना, गोल्ड, इसकी खोज हुई थी 6000 ईसा पूर्व। फिर आता है चांदी, चांदी की खोज हुई थी 5000 ईसा पूर्व। फिर आता है लोहा, लोहे की खोज हुई थी 4000 ईसा पूर्व। फिर आता है कार्बन, कार्बन की खोज हुई थी 3750 ईसा पूर्व। उसके बाद आता है टिन एस एन, इसकी खोज हुई थी 3500 ईसा पूर्व। उसके बाद आता है एंटीमनी, एंटीमनी की खोज हुई थी 3000 ईसा पूर्व में। फिर आता है सल्फर, सल्फर की खोज हुई थी 2000 ईसा पूर्व में। फिर आता है पारा एच जी, एच सी की खोज हुई थी 1600 ईसा पूर्व। ये बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है।